हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों आज का जो वीडियो हम डिस्कस करेंगे इसमें यूनिट टू world history के एवोल्यूशन ऑफ क्लासिकल Greece के बारे में। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों का ये कमेंट आ रहा था मेरे चैनल पर, अभी रिसेंटली भी कुछ कमेंट आए और उन्होंने बोला कि सर आप आइडिया ऑफ भारत की वीडियोस तो लाते हो लेकिन आप world history के वीडियोस नहीं ला रहे हैं, जो बेसिकली सेकेंड ईयर है उन लोगों के लिए, जिनका सेकेंड सेम हो सकता है उन लोगों के लिए। तो मुझे लगा यार कि चलो भाई पहले ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ दो वीडियो world history के, और उसमें मैंने आपके लिए बताया भी हुआ था मेसोपोटामिया के बारे में, मिस्र की जो civilization उसके बारे में बताया हुआ था। तो मुझे लगा कि चलो यार ये वीडियो भी आपके लिए लेकर ही आ जाता हूँ। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं जल्दी से चलिए डिस्कस करते हैं स्क्रीन पर। देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, ancient Greece. Ancient Greece का मतलब ये है कि जो एवोल्यूशन ऑफ क्लासिकल Greece है इसी का मतलब होता है ancient Greece, क्योंकि दोस्तों क्लासिकल का मतलब ही होता है एंशिएंट। आपने सुना होगा क्लासिकल सॉन्ग्स होते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, पुराने गाने। तो वैसे ही साथियों क्लासिकल का मतलब है यहाँ पर एंशिएंट। अब पढ़ने क्या वाले हैं, तो एक भाई ने मेरे को मैसेज किया था टेलीग्राम पर और उसने मुझे पूरा सिलेबस का पीडीएफ भेजा था, और उस, उस पीडीएफ के थ्रू यदि मैं आपको बताना चाहूँ तो आपका जो सिलेबस है सेकेंड सेम का, उसमें जो आपकी यूनिट टू है उसमें आपके लिए है Greek civilization में सिविलाइजेशंस में तीन चीज़ें कि आपको एक तो Minnoan civilization पढ़ना है, एक माइकेनियन और तीसरा है डार्क एज। तो बेसिकली जो डार्क एज है इसके बारे में आपको पढ़ना है ख़ास तौर से सेमेस्टर टू में। तो जो बिहार की यूनिवर्सिटी है उन लोगों के भी ये काम आएगा, मध्य प्रदेश की यूनिवर्सिटी है उसमें भी जो आपका बोल सकते हैं सेकेंड ईयर की history है उसमें भी कहीं ना कहीं काम आएगा। तो मतलब world history जिन लोगों का है उनको बहुत हेल्प होने वाली है। साथ में दोस्तों आप देख सकते हैं कि और भी सारी हेडिंग्स हैं, लेकिन हम मेनली कुछ हेडिंग्स को डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में, जैसे कि ज्योग्राफिकल फीचर्स और ये जो Greek civilization है इनके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सबसे पहले आपको दिया हुआ इंट्रोडक्शन। देखिए क्या लिखा हुआ है कि Achaemenids were building a vast empire which extends west to the source of the Aegean Sea and included many Greek settlements of Anatolia. इसका मतलब इतना सा इन लाइंस का दोस्तों, इंग्लिश मीडियम में है तो थोड़ा सा आप लोग इंग्लिश मीडियम वाले हैं तो वो ज़्यादा समझ रहे होंगे, नहीं समझ पा रहे होंगे तो बता देना, हिंदी मीडियम में भी ले आऊँगा, ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एकेमेनिड्स का मतलब होता है ईरानियन एम्पायर, जिसको अपन लोग पर्शियन एम्पायर बोलते हैं। तो एकेमेनिड्स का मतलब क्या है, ईरानियन एम्पायर, जिसको आप लोग पर्शियन एम्पायर भी बोलते हैं। तो एक टाइम पर दोस्तों जो हमारा एशिया कॉन्टिनेंट है इसमें इसमें आपका ईरान आता है। तो एक टाइम पर जब अर्केमेनिड्स मतलब ईरानियन एम्पायर बन रहा था, फैल रहा था, कहाँ पर, जो एजियन सी है उसके वेस्टर्न पार्ट में, मतलब उसके पश्चिमी किनारे में। तो उसी टाइम पर दोस्तों ग्रीक सेटलमेंट्स भी बढ़ रहे थे, मतलब जो ग्रीस की civilization है वो भी फैल रही थी। अब हम बात करें तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, the pattern of development of ancient Greece represents an exception during the age of empires. जो पूरा ग्रीस का डेवलपमेंट है वो एक बहुत बड़ा एक्सेप्शन है इस एम्पायर के टाइम पर। मतलब सोचो ना आपके भाई, एक समय एक पूरा ईरानियन एम्पायर डेवलप हो रहा है, बहुत अलग अलग राजा आ रहा है और एक तरफ क्या हो रहा है, ग्रीक का एम्पायर डेवलप हो रहा है। आगे क्या बताया हुआ है, Greece was unique and was the centre of great civilization but did not develop into a empire और ए टेरिटोरियल लार्ज पॉलिटिकल स्टेट। तो ग्रीक एक civilization तो बहुत बड़ी थी, लेकिन ये एम्पायर के तौर पर डेवलप नहीं हो पाया। अब इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, तो वो हम डिस्कस करेंगे बैक टू बैक। फिलहाल में हम लोग बात करते हैं सेकंड पैराग्राफ की। क्या लिखा हुआ है, सिरका। तो ये सिरका वाला नहीं है यार, आप लोग सोचो कि ये खाने वाला सिरका है, अरे नहीं भाई, सिरका मतलब एक बोल सकते हैं टाइम पीरियड है। 500 बीसी के आसपास ये पीरियड शुरू हुआ था और इसको क्लासिकल ग्रीस का पीरियड माना जाता है। सबसे ग्लोरियस फेस इसको माना गया है। क्लासिकल एज जो है इसकी शुरुआत हुई 500 बीसी से, मैं आपको बता चुका हूँ। और मकदूनियन कॉन्क्वेस्ट, मतलब जो ग्रीक स्टेट्स हैं उनको जीता किसने, मकदूनिया के राजा अलेक्जेंडर ने 338 बीसी तक। तो यदि आप डिफरेंस निकाल लें 500 माइनस 338 बीसी, तो कुछ लगभग लगभग आपका जो है निकलता है डिफरेंस कितने साल का, 238 साल का। तो ये जो पूरा टाइम पीरियड है इसमें मकदूनिया के राजाओं ने खूब कंट्रोल किया ग्रीस के ऊपर। आगे आपको दिया हुआ है 2000 बीसी में the large island of Crete in Greece had emerged centre of first bronze age civilization in Europe. तो ये बहुत important question है जो आपके एमसीक्यूज में ही पूछा जा सकता है कि जो फर्स्ट ब्रॉन्ज एज है ग्रीस की, यूरोप की, ये बेसिकली कब स्टार्ट हुई, तो 2000 बीसी इसका आंसर है। तो दोस्तों आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी फर्स्ट और सेकंड पैराग्राफ की। आपको यदि क्वेश्चन आता है ancient Greece के ऊपर, एवोल्यूशन के ऊपर, तो आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा आपको ये वाला पैराग्राफ में से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखना है। साथ में आपके लिए जो मैंने सिरका की बात बताई आपके लिए, इसके अलावा मकदोनिया का कॉन्क्वेस्ट बताया 338 बीसी में, और साथ मैंने आपके लिए बताया कि 2000 बीसी के आसपास फर्स्ट ब्रॉन्ज एज की शुरुआत हुई थी। यदि ये तीन पॉइंट भी आप याद रख लेते हैं तो that is sufficient for your answer writing. आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कुछ और चीज़ें। अब हम दोस्तों बात करें यहाँ पर, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बहुत इंपॉर्टेंट हेडिंग हो सकती है ज्योग्राफिकल फीचर्स, क्योंकि जो कोई भी civilization के बारे में आप पढ़ते हो हमेशा उसके ज्योग्राफिकल फीचर्स आपको बताए जाते हैं। और आंसर राइटिंग में यदि आप ऐसी हेडिंग्स को लिखते हो एक्सप्लेन करने से पहले किसी भी civilization को, तो जो कॉपी चेकर है वो समझता है कि यार वाकई में नॉलेज है बंदे को, है ना। तो मतलब आपका काम आसानी से हो जाता है, आप उसके माइंड को परख लेते हो, आप कहीं ना कहीं उसको हिप्नोटाइज कर लेते हो। तो दोस्तों ज्योग्राफिकल फीचर्स देखते हैं, क्या लिखा हुआ है कि evolution of Greek civilization. Greece की civilization को समझने से पहले हम लोग थोड़ा सा समझेंगे ग्रीक की ज्योग्राफी के बारे में। अब ज्योग्राफी की बात करें तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो पूरा ancient Greece है, ओके, वो बहुत सारे अलग एरियाज में बटा हुआ था। तो जैसे क्या लिखा हुआ है, Anatolia, Thrace, islands of Aegean Sea, Crete, Cyprus, mainland Greece, southern Italy and Sicily. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज हैं। Now mainland Greece is an irregularly shaped peninsula in southern east Europe. तो ग्रीस कहाँ मिलता है दोस्तों आपके लिए? जो यूरोप कॉन्टिनेंट है इसके जब आप साउथ ईस्ट में पहुँचेंगे तो आपके लिए मिलेगा ग्रीस। ये कौन-कौन से सी से घिरा हुआ है? तो ये घिरा हुआ है आयोनियन सी से वेस्ट साइड में, एजियन सी से ईस्ट साइड में और मेडिटेरेनियन सी से साउथ में। तो दो मिनट के लिए मैं यदि आपको समझाना चाहूँ यहाँ पर तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कैसे, with the help of this map. तो आप देख सकते हैं मैंने मैप यहाँ पर ऐड किया हुआ है इस वीडियो में, इससे आपको हेल्प मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, the southern part of the peninsula is in the shape of a palm. जो सदर्न पार्ट है, मतलब जहाँ पर मेडिटेरेनियन सी है, वो ऐसा लगता है दोस्तों जैसे पाम हो। तो पाम मतलब आप समझते हैं ना, हथेली होती है जैसी, वैसे एकदम प्लेन्स एरिया है। तो इस एरिया को बोलते हैं क्या, पेलोपोनेस। ये एक आइलैंड है और पूरे जो गल्फ ऑफ कॉरिंथ है इससे ये अलग है। तो दोस्तों नाम थोड़े टफ आपके लिए हो सकते हैं, आई अंडरस्टैंड, बट फिर भी आप कोशिश करेंगे तो कुछ चीज़ें तो आपको याद रह जाएंगी। देन उसके बाद थोड़ी सी और बात करें ज्योग्राफी की, तो एक छोटा सा स्ट्रिप ऑफ लैंड, मतलब ज़मीन का एक छोटा सा हिस्सा कनेक्ट करता है पेलोपोनेस के नॉर्थ और ईस्टर्न पार्ट को। यदि हम बात करें एक बहुत फेमस सिटी की ancient Greece की, तो उस सिटी का नाम है कॉरिंथ। ये कहाँ पर है? पेलोपोनेस के बिल्कुल किनारे पर ये बसा हुआ है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आप इस वाले पैराग्राफ में देख सकते हो। ऑल दो पैराग्राफ बड़ा है, लेकिन आप कुछ कुछ चीज़ों को देखिएगा, हर एक लाइन आपके लिए नहीं करनी, मैं पहले ही बता रहा हूँ। अब बात करते हैं जो हमारा मेन टॉपिक है, जिसके लिए ये वीडियो बनाया हुआ है, वो है आपका ग्रीक सिविलाइजेशंस को समझने वाली बात। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीक civilization को तीन हिस्सों में बांटा हुआ है। एक है मिनोअन, दूसरी है आपकी मैसिनियन और तीसरा है आपका डार्क एज। तो चलिए डिस्कस करते हैं Minnoan civilization के बारे में। क्या लिखा हुआ है कि in deciding the chronology of ancient Greece, जब आप ancient Greece civilization की क्रम को देखते हैं, क्रोनोलॉजी को देखते हैं, तो Minnoan civilization को आप फर्स्ट ब्रॉन्ज एज मानेंगे। यानी कि पूरी ग्रीक civilization को यदि मैं आपको समझाऊं तो तीन हिस्सों में बटी हुई है। पहला है मिनोअन, ओके, उसके बाद है आपका मैसिनियन और तीसरा है आपका डार्क एज, जिसको अपन होमर एज भी बोलते हैं, क्योंकि आपके सिलेबस में डार्क एज नहीं दिया हुआ है बल्कि होमर एज दिया हुआ है। तो इसको मानते हैं फर्स्ट ब्रॉन्ज एज मिनोअन को। यदि हम civilization के बारे में समझना चाहें, इसके कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स समझना चाहें, तो लिखा हुआ है कि थर्ड मिलियम बीसी के आसपास, मतलब थ्री थाउजेंड बीसी के अराउंड ये civilization डेवलप हुई थी और कब तक चली, फोर्टीन हंड्रेड बीसी तक। ये civilization जो है इसको किसने पता किया इसके बारे में कि ये civilization थी एक टाइम पीरियड में, तो ट्वेंटी सेंचुरी के एक पर्सन थे जिनका नाम था आर्थुस इवांस। इन्होंने डिगिंग की थी इस एरिया में जाकर और उस डिगिंग करने के बाद, मतलब खुदाई करने के बाद, इनको जो बहुत सारे बोल सकते हैं कि चीज़ें मिली, उससे इनको समझ में आया कि हाँ एक टाइम पर एक बहुत बड़ी civilization थी जिसका नाम बेसिकली यहाँ पे आपको समझाया मैंने Minnoan civilization था। अब आगे दिया हुआ है दोस्तों, जब इन्होंने खुदाई की, क्योंकि देखिए history जो होती है वो बेस्ड होती है जो भी research की जाती है, जो भी खुदाई की जाती है किसी एरिया की, उससे जो मिलता है उस पर बेस्ड होती है history. तो जब ये खुदाई की गई ट्वेंटी सेंचुरी में सर आर्थोस इवांस के लीडरशिप में, तो कुछ ऐसे पत्थर मिले, कुछ ऐसे बोल सकते हैं खंडर मिले, जिससे कनेक्ट करके उन्होंने देखा तो उनको समझ में आया कि शायद ये जो जगहें हैं, जैसे कुनोसोस नाम की जगह को उनको पता चला, फेस्टोस, मिलिया, तो उनको पता चला कि कुछ इंपॉर्टेंट टाउन्स थे Minnoan civilization का। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। अब बात करते हैं कि जैसे जैसे चीज़ें मिलती जाती हैं वैसे वैसे इंटरेस्ट आता जाता है history को समझने में, पढ़ने में। तो इन्होंने अपनी स्टडी के बेसिस पर, अपने बोल सकते हैं आर्कियोलॉजी के बेसिस पर ये बताने की कोशिश की कि Minnoan civilization के जो लोग थे वो शीप रियरिंग करते थे, वूल प्रोडक्शन करते थे, ये इनका मेन बोल सकते हैं काम था। और इनकी जो इकोनॉमी थी टोटली क्या थी, रूरल इकोनॉमी थी। बात करें एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन प्रोडक्ट्स की, मतलब कल्टीवेशन की, तो वीट है, ग्रेप्स है, ऑलिव्स है, इस सब की खेती करते थे। गांव से शहर में गुड्स आते थे और यहाँ पर जो व्यापारी होते थे वो उनको ख़रीद लेते थे और उसको मार्केट में कस्टमर्स को बेचते थे। तो हम ये बोल सकते हैं कि Minnoan civilization के लोग भी एक नॉर्मल जो ट्रेडिंग सिस्टम होता है उस पर ही काम करते थे। और दोस्तों यूजुअली एक ये मतलब कोई रटने वाली बात नहीं है, समझने वाली बात है। आप कोई सी भी civilization पढ़ रहे हो, आपको यूजुअली इकोनॉमी जब पढ़ेंगे ना तो आपको बस यही ध्यान रखना है, ये दो चार चीज़ें याद रखो, कौन कौन सी प्रोडक्शन होते हैं एग्रीकल्चर में। इसके अलावा शीप रियरिंग, वूल प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कॉमन होता है हर एक civilization में। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको कुछ एरियाज याद रखना पड़ेंगे। तो जैसे क्या लिखा हुआ है कि जो Minnoan civilization के लोग थे जिनको नाम दिया गया है मिनोअन्स, इन लोगों का कनेक्शन था उस समय Greece के बाहर के जो देश थे, जैसे कि इजिप्ट आज Greece के बगल में देश है, एंटोलिया, फिर लेबनीज कोस्ट, साइप्रस, इन सब के साथ कनेक्शन थे। मतलब ट्रेड जो है Minnoan civilization के लोग इन देशों के साथ भी करते थे।
मिनोअन्स लोग राइटिंग के बारे में जानते थे, मतलब चीज़ों को लिखना पढ़ना ही वो लोग जानते थे। जो स्क्रिप्ट मिली हुई हैं आर्थुस सर को, उससे पता चला हुआ है कि हाँ वाकई में इनको राइटिंग आती थी। It seems to have been used for trade and exchange, और ऐसा लगता है उनके सैंपल को देखकर राइटिंग के कि शायद ये जो लिखावट करते थे, जो राइटिंग करते थे, वो ट्रेड के लिए करते थे और एक्सचेंज के लिए करते थे। जैसा होता है ना कि आज भाई हम कुछ भी ख़रीदते हैं, कुछ भी बेचते हैं, जो बड़े बड़े मर्चेंट्स हैं तो वो पूरी बिलिंग रखते हैं, तो ऐसे ही दोस्तों उस समय बिलिंग के लिए शायद राइटिंग का यूज़ किया जाता था, ऐसा वो आपको बता रहे हैं। लास्ट इंपॉर्टेंट पैराग्राफ इस civilization के बारे में, उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे आगे की headings. Minoan civilization of Crete came to an around 1400 BC। तो Minnoan civilization में क्रेट नाम की जगह थी, ये ख़त्म हो जाती है लगभग लगभग 1400 बीसी में। कारण बहुत सारे हो सकते हैं। हो सकता है कि जो Minnoan civilization है वो 1400 में जब एक्सपायर हुई, तो एक्सपायर मतलब ये मैं सोचना यार कि civilization कैसे ख़त्म हो। एक्सपायर का मतलब यहाँ पर ये है कि कोई भी जगह होती है वहाँ कुछ लोग रहते हैं और एक समय के बाद आ, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, वो नेचुरल कंडीशन होती हैं, क्लाइमेटिक कंडीशंस, इसके अलावा कोई वॉर हो सकता है, कोई एक्सटर्नल अटैक हो सकता है जिससे लोग मारे जाते हैं और वहाँ उसके बाद में कुछ समय बाद दूसरे लोग आकर वहाँ पर शिफ्ट हो जाते हैं। तो पुराने लोगों के जो घर हैं, मकान हैं, वो सब चीज़ें लोग बदल देते हैं, कुछ चीज़ें ज़मीन में दब जाती हैं, तो ऐसे करके history तैयार होने लगती है। तो ये बताया हुआ है कि जो Minnoan civilization है वो ख़त्म कैसे हुई, उसके लिए फर्स्ट कारण बताया हुआ नेचुरल कैलामिटीज़, दूसरा है आपका कोई बहुत बड़ा वॉल्केनो आ गया होगा सदर्न एजियन सी में, इसके वजह से भी शायद हो सकता है क्योंकि तूफान आ जाता है, वोल्केनो आ जाए, इससे भी नुकसान होता है, इससे भी लोग मारे जाते हैं, शहर के शहर तबाह हो जाते हैं। तो जो Crete was overwhelmed by colonizers from mainland Greece who borrowed some aspects of Minoan so developed a new Bronze Age civilization, the Mycenaean civilization. तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि ये सब कारणों के वजह से ये civilization खत्म हुई हो गई हुई और उसी ज़मीन पर आगे जाकर जो नई civilization बनी, जो नए लोग आकर बसे, जिन्होंने नया नाम रखा, उसका नाम है आपका क्या, माइकेनियन civilization. तो यहाँ से आपका शुरू हो जाएगा माइकेनियन civilization नेक्स्ट वीडियो में। तो आई होप दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आपके लिए पसंद आया होगा कि मेरा छोटा सा प्रयास है। मैं चाहता हूँ आप चीज़ों को समझते रहें, पढ़ते रहें, जुड़े रहें मेरे साथ। आपको डाउट है तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप उससे जुड़ सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं। जितनी मुझसे हेल्प बनती है दोस्तों आप टेलीग्राम पे ग्रुप पे जाकर देख सकते हैं, मैं लोगों की करता रहता हूँ क्योंकि मैं खुद एजुकेशन फील्ड में हूँ, मैं खुद जॉब में हूँ, तो मैं समझ में आता है यार कि लोग कितने ज़्यादा परेशान होते हैं जब उनको कंटेंट नहीं मिलता। तो एक छोटी सी बोल सकते हैं हेल्प है मेरी तरफ से ये। बस यही आपसे चाहूँगा कि आप बढ़िया चीज़ों को समझिए, देखिए, डाउट है पूछिए और चलता रहेगा ये कारवां हमारा। तो मिलता हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।